नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस सेशन में एक ऐसे व्यक्ति के जीवन पर प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे जो कि प्रत्यक्ष रूप से इस पृथ्वी पर मौजूद नहीं है। इसका तात्पर्य है कि इनकी मृत्यु काफ़ी पहले ही हो चुकी है, लेकिन इनकी मृत्यु होने के बाद भी इनकी लोकप्रियता जो है वो कम नहीं हुई है। इनके जो वीडियोज़ हैं, इनके द्वारा बताए गए घरेलू नुस्खे हैं और राष्ट्रवाद की भावना जो है इनकी, वो आज भी लोगों को प्रेरित करती है। इनके फॉलोअर्स आज भी अपने दिलों में इनको जीवित किए हुए हैं और जब तक ये जिंदा थे तब से लेकर आज तक जब ये नहीं है, इनकी लोकप्रियता में इजाफा ही हुआ है। आज ऐसे व्यक्ति के जीवन पर प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे जिनका नाम था राजीव दीक्षित या जिनका नाम है राजीव दीक्षित। और साथ ही साथ इनका मौत, इनकी मौत जो है वो भी एक रहस्य टाइप की मानी जाती है और इनकी मौत से बाबा रामदेव का नाम जुड़ता है। और चर्चा करेंगे कि राजीव दीक्षित की मृत्यु के पीछे बाबा रामदेव का नाम क्यों जुड़ता है। इस सेशन को शुरू करने से पहले हालांकि आपको बता दिया जाए कि जितनी भी जानकारी आपको दी जाएगी वो सारी की सारी हमारी व्यक्तिगत राय नहीं है, बल्कि जो भी इंटरनेट पर सामग्री मौजूद है या फिर इनके द्वारा कहे गए वक्तव्य आदि से जानकारी जुटाई गई है जो कि इंटरनेट पर मौजूद है। व्यक्तिगत रूप से इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, इसको जो है व्यक्तिगत विचार ना समझा जाए। तो इस कहानी को शुरू करते हैं 500 और 1000 के नोट बंद करने से। जब भारत के अंदर नोटबंदी हुई थी तो भारत के बजट सिस्टम को ब्रिटेन से प्रेरित बताने वाले राजीव 500 और 1000 को नोट बंद करने की सलाह काफ़ी पहले ही देते थे। हालांकि जब ये जिंदा थे 2010 में इनकी मृत्यु हो गई, उससे पहले ही ये 500 1000 के नोट बंद करने की सलाह देते थे कि यदि भारत के अंदर भ्रष्टाचार बंद करना है या काला धन ख़त्म करना है तो 500 और 1000 के नोट को बंद कर देना चाहिए। ये इतने ज़्यादा दूरदर्शी सोच वाले व्यक्ति हुआ करते थे। इनके हिसाब से लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन जो कि 1991 में भारत ने नीति अपनाई थी, वो भारत के सबसे बड़े दुश्मन इनके द्वारा बताए गए थे, जो भारत को आत्मघाती स्थिति में लेकर जा रहे हैं, ऐसा इनका विचार था। इनका दावा था कि देश का 80% टैक्स रेवेन्यू नेताओं और ब्यूरोक्रेट्स के हिस्से में जाता है। ये मुखर होकर बोलते थे, कभी भी किसी का साथ देना या समर्थन करने जैसी बात नहीं इनके द्वारा बोली जाती थी। ये मुखर होकर अपनी बात को रखते थे सभी के सामने। इनका कहना था देश के विचारकों ने खेती के क्षेत्र में पर्याप्त काम नहीं किया है, जिसकी वजह से आज किसान खुदकुशी करने को मजबूर है, आत्महत्या करने को किसान मजबूर है। फ्रांस के फ्रांस से इन्होंने पीएचडी की थी और सीएसआईआर में एंटी ग्रेविटी पर रिसर्च का काम किया था। वो बताते हैं कि उनकी रिसर्च के लिए जर्मनी का मैक्स प्लांक इंस्टीट्यूट अरबों डॉलर देने के लिए तैयार हो गया था, लेकिन वो नहीं चाहते थे कि उनकी रिसर्च किसी और देश के हाथ लगे, इसलिए उन्होंने रिसर्च रिसर्च जो उन्होंने की थी उसको बेचने से इनकार कर दिया था। जर्मनी की एक कंपनी उनके द्वारा की गई रिसर्च को खरीदना चाहती थी, उन्होंने जो है इसको मना कर दिया।
अमिताभ बच्चन का पेप्सी का ऐड इसलिए नहीं करते क्योंकि उनकी आंत पेप्सी पीने की वजह से खराब हो गई है। इस प्रकार की जानकारी भी राजीव दीक्षित जी के द्वारा दी जाती थी। हेमा मालिनी लक्स साबुन से नहीं बल्कि बेसन में मलाई डालकर नहाती हैं और पूरे देश को यह बताती हैं, यह बात बताती नहीं है वरना पूरे देश की महिलाएं हेमा मालिनी की तरह खूबसूरत हो जाएंगी। इस तरह की बातें घरेलू नुस्खों आदि को प्रचारित प्रसारित इनके द्वारा किया जाता था। ये हैं राजीव दीक्षित जिनकी तस्वीर आप देख रहे हैं। आपने कहीं ना कहीं इंटरनेट पर या कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पर इनको जरूर देखा होगा। इनकी लोकप्रियता किसी से छुपी हुई नहीं है। राजीव दीक्षित जो थे वो आयुर्वेद और योग के अच्छे ज्ञाता थे। वे स्वदेशी स्वदेशी के हिमायती थे और देश में बनी वस्तुओं को बढ़ावा देने की बात किया करते थे, स्वदेशी को बढ़ावा देने की बात किया करते थे। और ये स्वदेशी जो शब्द है जो कि आज बाबा रामदेव प्रयोग में लाते हैं सबसे ज़्यादा, और बाबा रामदेव ने योग के माध्यम से स्वदेशी अपना अपनाओ कहकर जो हजारों करोड़ रुपए की कंपनी खड़ी की है, तो ये स्वदेशी जो शब्द है या इसकी परिभाषा जो है कहीं ना कहीं राजीव दीक्षित के द्वारा ही ये विचार दिया गया था बाबा रामदेव को। देश में बनी वस्तुओं को बढ़ावा देने की बात किया करते थे। अपनी सभाओं और कार्यक्रमों में लोगों को एलोपैथी छोड़कर आयुर्वेद को अपनाने की सलाह दिया करते थे। महान विचारक थे ये। एलोपैथी जो कि अंग्रेजी दवाएं होती हैं उनको छोड़कर लोगों को एलोपैथी अपनाने की सलाह ये दिया करते थे। 30 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ इनके जन्म की अगर बात की जाए तो अलीगढ़ में राधेश्याम दीक्षित और मिथिलेश कुमारी के घर एक बच्चा पैदा हुआ जिन्होंने जिसे उन्होंने राजीव नाम दिया। शुरुआती पढ़ाई वैसे ही हुई थी जैसे यूपी के किसी मिडिल क्लास फैमिली के बच्चों की होती है। राजीव और उनके समर्थक दावा करते हैं कि उन्होंने पहले इलाहाबाद से बीटेक और फिर आईआईटी से एमटेक की पढ़ाई की। हालांकि कई लोग इन दावों को नकारते हैं जिनकी हम चर्चा करेंगे। राजीव कहते थे कि उनकी ज़िंदगी का एक ही मकसद है, राष्ट्र सेवा। इसके मायने, पैमाने और तरीके उनके खुद के ईजाद किए हुए थे और वे यही करते भी थे। उनकी एक अलग ही अंदाज हुआ करता था। हमें जो है देखने को मिलती है आईआईटी कानपुर से इनकी जो एम टेक की एक डिग्री है, इसमें बोला गया है किसी ने, किसी व्यक्ति ने आरटीआई डालकर उस आईआईटी कानपुर से इस डिग्री को मंगाया था। तो इसके और आईआईटी कानपुर से पूछा गया उस व्यक्ति के द्वारा कि क्या इस नाम का कोई व्यक्ति एमटेक में आईआईटी कानपुर में पढ़ चुका है। तो इसी के जवाब में आईआईटी कानपुर ने जो जवाब दिया था उसमें बोला गया था कि the name of Rajiv Dixit does not appear in the list of pass out students in this institute. यहाँ एक लेटर हमें देखने को मिला है जिसमें कहा गया है कि राजीव दीक्षित नाम का कोई भी व्यक्ति पास आउट स्टूडेंट की लिस्ट में शामिल नहीं है। और इसके बाद साथ ही साथ हमें दूसरी एक और आरटीआई इंटरनेट पर देखने को मिलती है जो कि सेम आरटीआई की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई गई है आईआईटी कानपुर के द्वारा, जिसमें कहा गया है कि available records the name of mister Rajiv Dixit appears in the list of pass out students.
इस आरटीआई के जवाब में कहा गया है कि राजीव दीक्षित नाम के व्यक्ति जो हैं वो पास आउट लिस्ट में शामिल हैं। तो इसकी जो सत्यता है वो कहीं ना कहीं दोनों ही जो आरटीआई के जवाब हैं वो इंटरनेट पर मौजूद हैं, आप चाहें तो उनको देख सकते हैं। आगे अगर चर्चा की जाए इनकी आईआईटी कानपुर का जो विवादित स्थिति है उसकी हमने चर्चा की। तो राजीव दीक्षित जी के राष्ट्रवाद की अगर बात की जाए तो राजीव का मानना था कि भारत का पूरा मौजूदा सिस्टम जो है वो पश्चिमी देशों का पिछलग्गू है, जिसे बदलने की ज़रूरत है। भारत के पूरे सिस्टम को वो बदलना चाहते थे क्योंकि हमारे जो संविधान आदि जो कुछ है वो पश्चिमी देशों जैसे ब्रिटेन, अमेरिका आदि से प्रेरित होकर बना हुआ है। भारत के एजुकेशन सिस्टम को मैकाले की देन बताने वाले राजीव के मुताबिक एजुकेशन के लिए गुरुकुल सिस्टम बेस्ट ये बताते थे। यहाँ की जुडिशरी यानी कि जो हमारा न्यायपालिका है और लीगल सिस्टम अंग्रेजों के बनाए हुए कानून की फोटोकॉपी जैसा है, जिसके कानून, जिसके कई कानून भारतीयों का अपमान करने वाले हैं और, और इसको बदला जाना चाहिए। न्यायपालिका में भी बदलाव की वो बात किया करते थे। इकोनॉमिक सिस्टम के बारे में राजीव का मानना था कि देश का टैक्सेशन सिस्टम डिसेंट्रलाइज कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि यही देश में भ्रष्टाचार की जड़ है। जो टैक्सेशन है उसको भ्रष्टाचार की जड़ इनके द्वारा बताया जाता था। इनके हिसाब से लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन जो कि एलपीजी की नीति थी, भारत के सबसे बड़े दुश्मन हैं जो भारत को आत्मघाती स्थिति में लेकर जा रहे हैं। उन्नीस सौ चौरासी में जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी उसमें इन्होंने काफ़ी मुखर होकर आंदोलन किए, जिससे कि मुआवजा आदि दिलवाया जा सके लोगों को। और इस आंदोलन में उनका मानना था, उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी के बाद राजीव का नाम सुर्खियों में आना शुरू हुआ। उन्होंने यूनियन कार्बाइड कंपनी, जो कि गैस रिसाव के लिए जिम्मेदार कंपनी थी, उसके खिलाफ प्रदर्शन किए। हालांकि उनका एक दावा यह भी था कि यूनियन कार्बाइड घटना अमेरिका की एक सोची समझी साजिश थी और इसे भारतीयों पर एक्सपेरिमेंट के तौर पर अंजाम दिया गया था। जो गैस वहां पर लीक हुई थी, मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस लीक हुई थी, तो इनका मानना था कि उस गैस को लीक करके अमेरिका ने देखा था कि क्या इसको एक हथियार की तरह प्रयोग किया जा सकता है। इसको जो है इनके द्वारा एक सोची समझी साजिश बताई और इसको एक एक्सपेरिमेंट बताया अमेरिका का। यहाँ से राजीव दीक्षित ने विदेशी कंपनियों के खिलाफ एक मुहिम शुरू की। उन्होंने देश भर में घूमकर भाषण देने शुरू किए। इन भाषणों में वे भारतीय शिक्षा व्यवस्था, टैक्स सिस्टम, मॉडर्न टेक्नो मेडिसी मेडिसिन, अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों की आलोचना करते थे और अपनी भाषणों में लगातार ये जगह जगह बताते थे लोगों को कि भारतीय कंपनी कौन सी है और अमेरिकी कंपनी कौन सी है या फिर विदेशी कंपनियां कौन सी हैं। जैसे कि उदाहरण के तौर पर देखा जाए, एक कंपनी है जिसका नाम है हिंदुस्तान यूनि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड। तो इनके द्वारा कहा जाता था कि जो यूनी लिमिटेड, उस कंपनी का नाम था Unilever limited. Unilever limited company के नाम के आगे हिंदुस्तान शब्द को जोड़कर हिंदुस्तानियों को कंफ्यूज किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों के द्वारा, जिससे कि भारतीयों को लगे कि ये जो है हिंदुस्तान की या फिर इंडिया की कंपनी है, लेकिन ये जो है एक फॉरेन कंपनी है। और साथ ही साथ जो विदेशी नाम जो होते थे, जैसे कि पीटर इंग्लैंड जो कंपनी है वो एक भारतीय ब्रांड है, इनके द्वारा प्रचारित प्रसारित किया जाता था, जिससे कि स्वदेशी का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग लोगों के द्वारा किया जा सके। जब भोपाल में मौत की हवा चली थी, अगर बात की जाए भोपाल गैस त्रासदी की, तो यूनियन कार्बाइड की फैक्ट्री से मिथाइल आइसोसाइनेट गैस रिसी थी। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक तीन हज़ार सात सौ सतासी मौतें हुई थी और पाँच पॉइंट सात चार लाख लोग इससे प्रभावित हुए थे। मुख्य आरोपी वॉरेन एंडरसन का उनतीस सितंबर 2014 को निधन हो, निधन हो गया। मतलब जो व्यक्ति था अमेरिका का मूल निवासी, तो अमेरिका में वो व्यक्ति भाग गया था इस त्रासदी के बाद और 2014 में उसका निधन भी हो गया, लेकिन उसको सजा दिलाने के सजा दिलाने का काम आज तक नहीं हो पाया है। विदेशी कंपनियों को देश से बाहर करना चाहते थे। भारत में रामराज्य स्थापित करने के धुर समर्थक राजीव के मुताबिक भारत में मेडिकल सिस्टम को आयुर्वेद आधारित किए जाने की जरूरत है, क्योंकि एलोपैथी शरीर को नुकसान पहुंचाती है और इसे पैसा, इससे जो है पैसा विदेश चला जाता है। उनके मुताबिक विदेशी कंपनियों को भारत में बिजनेस करने का अधिकार नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे अर्थव्यवस्था कमजोर होती है, देश का पैसा बाहर जाता है, विदेशी कंपनियां घटिया माल बनाकर भारतीयों को बेचती हैं और भारत का पश्चिमीकरण हो रहा है। अपने कैंप्स में इन्होंने भारतीय कंपनियों के नाम से पर्चे भी बंटवाए ताकि लोगों को पता चल सके कि कौन-कौन भारतीय कंपनियां हैं और कौन-कौन नहीं है। इसकी चर्चा हम पहले ही कर चुके हैं। उन्होंने विदेश स्वदेशी आंदोलन इन्होंने शुरू किया और हर भारतीय से आग्रह किया कि वो स्वदेशी उत्पादों को अपनाएं। कोका कोला, पेप्सी, यूनिलीवर और कोलगेट जैसी कंपनियों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और शीतल पेय पदार्थों में जहर होने की बात इनके द्वारा बोली गई थी, जो कि बाबा रामदेव अक्सर इन जितने भी पेप्सी या कोका कोला आदि के जो सॉफ्ट ड्रिंक्स आते हैं उनको टॉयलेट क्लीनर बोलते हैं बाबा रामदेव, तो उसकी जो शुरुआत थी वो कहीं ना कहीं राजीव दीक्षित जी के द्वारा ही की गई थी। उन इसके लिए उन्होंने लंबी लड़ाई भी लड़ी और ये साबित भी कर दिया कि इन पेय पदार्थों में जहर है, इन्हें पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। ए, उनका ऐसा मानना था कि इन कंपनियों ने अपने देश में धन को कम कर दिया है, जिससे भारत और गरीब होता जा रहा है। अक्सर हम और आप में से भी काफ़ी लोग ऐसे हो गए हैं अब जो कि सॉफ्ट ड्रिंक पीने का परहेज ही करते हैं, जो कि नहीं पीना चाहते, लेकिन जो एडवर्टीजमेंट आदि लगातार हमारे सामने किए जाते हैं बड़ी-बड़ी कंपनियों के द्वारा, उनसे कहीं ना कहीं हम प्रेरित होते हैं, लेकिन हम अपने मन से इन सब चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहते हैं। ऐसे लोग मौजूद हैं और आज की युवा पीढ़ी भी काफ़ी हद तक इन सब चीज़ों को अवॉइड करने की ओर ही बढ़ रही है। स्वदेशी का इन्होंने प्रचार किया था। गाय के गोबर से ईंधन बनाने और गोरक्षा की बात करने वाले राजीव के राष्ट्रवाद की अवधारणा काफ़ी हद तक आरएसएस के राष्ट्रवाद की अवधारणा से मिलती जुलती है। एमटेक करने के बाद इन्होंने पूरे देश में घूम घूम कर स्वदेशी का प्रचार किया। खुद को गांधीवादी कहने वाले राजीव ने तेरह हजार से ज़्यादा व्याख्यान किए, जिसके बाद इनके छह लाख से अधिक समर्थक होने का दावा किया जाता है। अपने व्याख्यानों में ये लगातार भारत के शानदार इतिहास का जिक्र करते थे, सबको स्वदेशी रखने का आग्रह करते थे और अपनी बात के पक्ष में कई विचित्र दावे भी पेश करते थे। हालांकि इनके दावे कुछ जो है वो गलत भी साबित हुए थे। अमेरिका में हुए नौ बट्टा ग्यारह जो हमला हुआ था वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ऊपर, जो कि तालिबान के द्वारा किया गया था उसको, उसके बारे में इनके विचारों की बात की जाए तो राजीव खुद अमेरिका द्वारा कराया गया हमला इसको मानते थे। अमेरिका में लोन लेंटर सोसाइटी ने इस बात को उठाया था और राजीव इसका समर्थन किया करते थे। अमेरिका की एक सोसाइटी थी जिसका नाम था लोन लेंटर सोसाइटी। उनका भी मानना था कि अमेरिका ने इस हमले को स्वयं के ऊपर जानबूझ के कराया है और इसका अमेरिका को फायदा क्या होगा जिससे कि वो अफगानिस्तान जैसे देश के ऊपर कब्जा करने में सक्षम हो जाए और उसके ऊपर कब्जा कर सके और दुनिया में आतंकवाद के नाम पर तमाम तरह के हमले आदि करके अपने हथियार को ये बेच सके अमेरिका, ऐसा इनका मानना था। राजीव के मुताबिक यूनिलीवर कंपनी का नाम बदलकर हिंदुस्तान यूनिलीवर कर दिया गया था ताकि भारतीयों को बेवकूफ़ बनाया जा सके। नए नाम की वजह से भारतीयों को लगेगा कि ये एक भारतीय कंपनी है और वो इसका सामान खरीदने में हिचकेंगे नहीं। राजीव का दावा था कि ममता बनर्जी बीफ खाती हैं, बीफ मतलब गाय गौ मांस जो होता है उसको खाती हैं। बीफ खाने की वजह से ही ममता ने अटल बिहारी वाजपेयी को धमकी दी थी कि अगर उन्होंने देश में या पश्चिम बंगाल में बीफ बैन कराया तो ममता वाजपेयी सरकार गिरवा देंगी। राजीव का दावा था कि नेस्ले कंपनी के प्रोडक्ट मैगी में सुअर के मांस का रस मिलाया जाता है और उसकी चर्बी का इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि मैगी को भारत के अंदर बैन भी कर दिया गया था क्योंकि उसके अंदर काफ़ी बड़ी मात्रा में केमिकल्स पाए गए थे। अपने एक व्याख्यान में राजीव ने यह भी कहा कि धर्मेंद्र के बुलावे पर वो महाराष्ट्र में एक व्याख्यान करने गए, जहां उन्होंने हेमा मालिनी से पूछा कि वे कि क्या वे लक्स से नहाती हैं। हेमा ने जवाब दिया कि वो लक्स से नहीं बल्कि बेसन में मलाई डालकर नहाती हैं। राजीव ने उनसे पूछा कि वो इस बात को पूरे देश को क्यों नहीं बताती, तो हेमा ने कहा कि अगर बता दिया तो सारी औरतें हेमा जितनी खूबसूरत हो जाएंगी और उनका महत्व जो है कम हो जाएगा। स्वदेशी प्रचार में लगे राजीव कहते थे कि गाय के गोबर से बने साबुन से नहाने से 10 मिनट के बाद शरीर से खुशबू आने लगती है। पुराने समय में राजा यज्ञ से पहले गोबर से नहाते थे और राम को भी ऐसा ही करना पड़ा था। विदेशी कंपनियों के साबुन ना खरीदने से पैसा, देश का पैसा देश के अंदर ही रहेगा, ऐसा मानना था राजीव दीक्षित जी का। दीक्षित के मुताबिक अमेरिका जम्मू कश्मीर को कैप्चर करना चाहता है और इसी वजह से वो पाकिस्तान को पैसा देता है ताकि पाकिस्तान आतंकवाद को पाल सके और कश्मीर मसले पर भारत की नाक में दम कर सके। राजीव का एक व्याख्यान है जिसमें वो कहते हैं कि जवाहरलाल नेहरू, मोहम्मद अली जिन्ना और एडविना, एडविना जिनका नाम जो है जवाहरलाल नेहरू और मोहम्मद अली जिन्ना के साथ जोड़ा जाता है, मुख्य रूप से जवाहरलाल नेहरू के साथ इनका नाम जोड़ा जाता है, एक ही कॉलेज में पढ़े और एडविना से दोनों लगे हुए थे। एडविना इतनी चालाक महिला थी कि दोनों को हैंडल करती थी। जिन्ना और नेहरू चरित्र के बेहद हल्के आदमी थे। एडविना के पास नेहरू की आपत्तिजनक तस्वीरें थीं जिसके आधार पर नेहरू को ब्लैकमेल करके भारत का बंटवारा कराया गया था, ऐसा मानना था राजीव दीक्षित का और अपने व्याख्यानों में वो लगातार इस चीज़ का जिक्र करते थे। राजीव मनमोहन सिंह के बारे में अगर इनके विचारों की बात की जाए तो राजीव दीक्षित ने भारत के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की सरकार पर यूएसए के एजेंट होने का आरोप लगाया था। उन्होंने दावा किया था कि रेडियो सक्रिय तत्वों का एक बड़ा भंडार भारतीय समुद्र के सेतु पुल के नीचे मौजूद है, जो कि हम देखते हैं राम सेतु जो है भारत और श्रीलंका, भारत और श्रीलंका के बीच में जो एक राम सेतु बना हुआ है उसके नीचे रेडियोधर्मी पदार्थ, ऐसे पदार्थ जिन, जिनसे कि बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न की जा सकती है, उनका भंडार है।
उनके नीचे, जिसकी इतनी विशाल मात्रा है कि डेढ़ सौ वर्षों तक इन रेडियो सक्रिय तत्वों का इस्तेमाल बिजली और परमाणु हथियार बनाने के लिए किया जा सकता है। और उन्होंने यह भी कहा कि भारत सरकार उस पुल को तोड़ने की कोशिश कर रही है जो सात लाख साल पुराना पुल है, जो कि राम सेतु राम जी के द्वारा बनाया हुआ पुल माना जाता है। ऐसे विचार थे इनके। आगे बात की जाए बाबा रामदेव से इनके कनेक्शन के बारे में, तो बाबा रामदेव और राजीव दीक्षित जी साथ मिलकर जो टीवी चैनल हुआ करते थे, जैसे कि संस्कार टीवी चैनल है और एक आस्था टीवी चैनल है, इस पर साथ में ये लोग देखे जाते थे, जो कि स्वदेशी और योग आदि का प्रचार करने के लिए जाने जाते थे। राजीव दीक्षित के बारे में मौजूद जानकारी के मुताबिक 2009 में बाबा रामदेव के संपर्क में आए और उन्होंने ही रामदेव को देश की समस्याओं और काले धन वगैरह के बारे में बताया था, जिससे रामदेव बहुत प्रभावित हुए थे, क्योंकि बाबा रामदेव जो थे पहले सिर्फ योग का प्रचार ये किया करते थे और दोनों साथ में काम करने के लिए सहमत हो गए। इंटरनेट पर दोनों तरह की जानकारी मौजूद है। राजीव के समर्थक दावा करते हैं कि 2009 में भारत स्वाभिमान आंदोलन उन्होंने शुरू किया था। राजीव दीक्षित जी के समर्थकों का दावा है कि 2009 में जो भारत स्वाभिमान आंदोलन है उन्होंने शुरू किया था, जबकि रामदेव के समर्थक इसे उनकी उपज मानते हैं। राजीव इस ट्रस्ट में सचिव पद पर थे। भारत स्वाभिमान आंदोलन शुरू करने के दौरान राजीव दीक्षित और रामदेव ने शपथ ली थी कि हम केवल कुशल लोगों को मतदान करेंगे, हम दूसरों को 100% मतदान के लिए प्रेरित करेंगे, भारत को विश्व शक्ति बनाएंगे, हम भारत को पूरी तरह से स्वदेशी बनाएंगे और बुद्धिमान ईमानदार लोगों को जोड़कर देश के विकास में लगाएंगे। इस आंदोलन के तहत राजीव और रामदेव ने योजना बनाई कि लोगों को अपने साथ जोड़ने के बाद 2014 में वे देश के सामने अच्छे लोगों की एक नई पार्टी का विकल्प रखेंगे और लोकसभा चुनाव में दावेदारी पेश करेंगे। 2009 के बाद 2014 में इनका जो है एक पार्टी बनाने का प्लान भी हुआ था। इस आंदोलन की शुरुआत से पहले आस्था चैनल पर राजीव दीक्षित और रामदेव दोनों ने प्रोग्राम टेलीकास्ट किए, दोनों के प्रोग्राम टेलीकास्ट किए जाते थे। दोनों ने कुछ समय कुछ वक्त तक साथ में काम किया था। दोनों के साथ ही आस्था और संस्कार जैसे चैनलों पर आते थे, जिसके बाद दोनों में विवाद होने की बात कही जाती है। राजीव के कुछ समर्थक दावा करते हैं कि रामदेव राजीव की लोकप्रियता से घबरा गए थे और फिर उन्होंने राजीव के खिलाफ षड्यंत्र किए। 30 नवंबर 2010 को राजीव दीक्षित की मौत हुई, जो कि विवादास्पद है, जिसकी चर्चा भी हम आगे करने वाले हैं। राजीव दीक्षित की मृत्यु के बारे में बात की जाए तो नवंबर के आखिरी सप्ताह में राजीव छत्तीसगढ़ के दौरे पर थे, जहां उन्होंने अलग-अलग जगहों पर व्याख्यान दिए थे। 26 से 29 नवंबर तक अलग-अलग जगह व्याख्यानों के बाद जब 30 को वे भिलाई पहुंचे तो वहां उनकी तबीयत खराब हो गई। वहां से दुर्ग जाने के दौरान कार में उनकी हालत बहुत ज़्यादा खराब हो गई और उन्हें दुर्ग में रोका गया। दिल का दौरा पड़ने पर उन्होंने भिलाई के सरकारी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया और फिर वहां से अपोलो बीएसआर हॉस्पिटल शिफ्ट करा गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें डेड डिक्लेयर कर दिया। इनके विवाद की बात की जाए तो एक तस्वीर इनकी इस प्रकार की वायरल होती है जो कि जिसमें कि इनका शरीर जो है नीला और काला पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ जो है लोगों को शक हुआ, इनके समर्थकों को शक हुआ कि इनकी मृत्यु जो है वो किसी प्रकार के षड्यंत्र या फिर जहर आदि को देने से हुई है। इनका एक और बात काफ़ी फेमस है, प्रचलित है, जो कि कहा जाता है इनके बारे में कि ये स्वदेशी के इतने बड़े समर्थक थे कि जब इनकी मृत्यु होने वाली थी तो बाबा रामदेव ने इनसे आग्रह किया कि आप एलोपैथी दवा का सेवन कर लीजिए जिससे कि आपको तुरंत आराम मिल जाएगा, लेकिन इन्होंने एलोपैथी दवा का सेवन करने से इनकार कर दिया था। इस दौरान राजीव के साथ मौजूद लोगों और डॉक्टर्स का दावा था है कि वो लगातार एलोपैथी इलाज के लिए मना कर रहे थे। राजीव के साथ लोगों ने बाबा रामदेव पर सनसनीखेज आरोप लगाए थे, जिससे रामदेव साफ इनकार करते हैं। रामदेव के मुताबिक उस दिन उनकी राजीव से बात भी हुई थी और उन्होंने राजीव से कहा था कि परेशानी ज़्यादा है, ऐसे में उन्हें एलोपैथी इलाज ले लेना चाहिए, लेकिन राजीव नहीं माने। कई दिनों की गहमा गहमी के बाद आखिरकार मामला थम गया। राजीव के समर्थकों का कहना है कि उन उस रोज राजीव का सब बैगनी और नीला पड़ गया था, उनकी स्किन उधड़ी लग रही थी, नाक के आसपास काले नीले रंग का खून जमा हो गया था। ये देखकर वहां मौजूद लोगों को शक हुआ कि स्वाभाविक मौत ही हत्या हो सकती है। ये देखकर कई लोगों ने पोस्टमार्टम की मांग, मांग की, लेकिन राजीव के परिवार ने पोस्टमार्टम से इनकार कर दिया था। अंत में राजीव का हरिद्वार में अंतिम संस्कार कर दिया गया था। पोस्टमार्टम जो है वो किया जाता है घर वालों की या परिवार की सहमति पर होता है। यदि कोई मृत्यु जो है स्वाभाविक मृत्यु होती है, यदि पुलिस को लगता है कि इस मृत्यु कि किसी व्यक्ति की मृत्यु में किसी प्रकार का षड्यंत्र शामिल है, तब पुलिस के द्वारा पोस्टमार्टम कराया ही जाता है, लेकिन इस प्रकार की मृत्यु में परिवार के ऊपर छोड़ दिया जाता है। ऐसा कहा गया था कि राजीव जी के परिवार ने पोस्टमार्टम से इनकार कर दिया था, बाद में इनका जो है अंतिम संस्कार कर दिया गया था। बाबा रामदेव के अनुसार उन्होंने राजीव से बात कर उन्हें समझाने की कोशिश की थी। राजीव की तबीयत खराब थी, इसलिए वो एलोपैथी इलाज से इनकार कर रहे थे। एक मुद्दा ये भी उठा था कि राजीव की बॉडी को वर्धा ले जाने के बजाय हरिद्वार में रामदेव के पतंजलि आश्रम क्यों ले जाया गया। ये भी बात काफ़ी चर्चा का विषय बनी थी। साल 2017 में बाबा रामदेव से जुड़ी एक किताब आई थी जिसका नाम था Godman to tycoon. Godman to tycoon ये पुस्तक थी जो कि लिखी गई है प्रियंका पाठक नारायण के द्वारा। बाबा रामदेव इस किताब के खिलाफ कोर्ट में गए और दलील दी कि किताब में कई बातों से उनकी छवि को नुकसान हो सकता है। कोर्ट में बाबा रामदेव के दावों को स्वीकार करते हुए किताब पर बैन लगा दिया गया था और इसके बाद भी बाबा रामदेव पर सवालिया निशान उठे थे कि उन्होंने इस पुस्तक को बैन क्यों कराया। ये सितंबर 2022 की खबर हमें देखने को मिलती है। आगे की चर्चा की जाए तो राजीव गांधी जी, राजीव दीक्षित जी के जो समर्थक हैं उनके द्वारा कहा जाता है कि यदि आज श्री राजीव दीक्षित जिंदा होते तो अब तक शायद भारत में स्वदेशी और आयुर्वेद के सबसे बड़े ब्रांड बन चुके होते। और बताया जाता है कि बाबा रामदेव को इनकी इसी छवि से खतरा था और षड्यंत्र के द्वारा इनकी मृत्यु कराई गई थी। अब जो भी सच है या झूठ है, जो कि इंटरनेट पर जानकारी मौजूद थी, उसको आपके साथ साझा करने का प्रयास हमारे द्वारा किया गया। ये प्रयास आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों के साथ शेयर कीजिए और लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। और अगर चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब का बटन दबाकर औपचारिकताएं पूरी करना बिल्कुल ना भूलें। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।